Assalamu alaikum, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आपसे अपने mutton stew की recipe शेयर करूँगी जो कि खाने में बहुत टेस्टी और बहुत जायकेदार होता है और हर घर में ये बहुत पॉपुलर डिश होती है। आप इसको चाहे तो बीफ में भी बना सकते हैं और चिकन में भी बना सकते हैं। देखते हैं हमको इसके लिए क्या-क्या चाहिए। एक कुकर ले लेंगे, उसमें आधा कप मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे। इसको मस्टर्ड ऑयल में बनाने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये कुछ खड़े मसाले हैं जिसमें 2 बड़ी इलायची, 1 छोटी इलायची है, 2 तेज़पत्ता है, 1 दालचीनी का टुकड़ा है, एक थोड़ा सा जावित्री का फूल है और ये आधी छोटी चम्मच काली मिर्च है, आधी छोटी चम्मच लौंग है और 1 छोटी चम्मच ज़ीरा है। अब इसको हम तेल में डाल देंगे। ये देखिए, अब इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे जब तक इसकी बहुत अच्छी सी खुशबू तेल में ना आ जाए। हमको जलाने नहीं है, बस हल्का सा फ्राई करना है, इसलिए पहले गैस बंद कर दें जब तेल बहुत गर्म हो तो। अब मैंने प्याज ली है, 250 ग्राम प्याज है, क्योंकि 300 ग्राम हमारा mutton है तो मैंने 250 ग्राम प्याज ली है। उसको बहुत ही फाइन चॉप किया है। प्याज के लाइट पिंक होने पे हम इसमें mutton शामिल कर देंगे, हमें प्याज को जलाना नहीं है। ये देखिए, मैंने 300 ग्राम mutton इसमें शामिल कर दिया था और उसको भी अच्छे से भून लेंगे। जब ये mutton का कलर चेंज हो जाए ना, वाइट हो जाए, जब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब ये देखिए, मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें 1 टेबल स्पून डाल दिया है। अब इसको भी इसके साथ भून लेंगे बहुत अच्छे से जब तक इसकी रॉ स्मेल नहीं चली जाती। अब हमने 4 मिर्चें ली हैं, वो भी डाल देंगे। खड़ी लाल मिर्च का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आधी छोटी चम्मच हल्दी है, 1 छोटी चम्मच धनिया पाउडर है और 1 छोटी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं लाल मिर्ची और नमक। अब ये देखिए, मैं इसको भून रही हूँ, थोड़ा सा पानी डाल दूँगी जिससे मसाले हमारे लग ना जाए नीचे। ये देखिए, अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको चला लूँगी और हमें इसको अभी बिल्कुल भी भूनना नहीं है, बस हम पानी डाल के इसमें लिड लगा देंगे। और 1 छोटी चम्मच नमक डाला है मैंने अभी। और अब मैं इसकी लिड लगा दूँगी और एक फुल फ्लेम पे सीटी आने देंगे, फिर स्लो कर देंगे गैस को और 15 से 16 मिनट तक पकाएंगे। ये देखिए, 15 मिनट हो चुके थे, मैंने निकाल दिया प्रेशर और ये मैंने इसकी लिड खोली है। देखिए, बहुत अब मैं चेक करूँगी कि ये गोश्त गला है कि नहीं गला। देखिए, इसमें ज़्यादा पानी नहीं देखिए है, मैंने बहुत थोड़ा पानी इसीलिए डाला था कि प्याज में ही हो जाएगा। ये देखिए, अब मैं इसको चेक करूँगी कि ये गला है कि नहीं गला। ये देखिए, हमारा गोश्त अच्छे से गल गया है। ये देखिए, अब हमें क्या करना है, बस हमें अब इसका पानी खुश्क करना है, जो कुछ थोड़ा बहुत पानी है। देखिए, तेल ऊपर आ चुका है, इसका मतलब है पानी खुश्क हो गया है। बहुत ही जल्दी बन जाता है स्टू, बहुत ही और डिलीशियस तो बहुत ही ज़्यादा होता है। ये देखिए, मैंने 2 टेबल स्पून इसमें दही शामिल किया है अब इसको भी हम भून लेंगे mutton के साथ, जब तक इसका पानी ड्राई नहीं हो जाता हम भूनते रहेंगे। ये देखिए अभी ये मिक्स हो गया है इसमें। अब थोड़ी देर में इसका पानी ड्राई हो जाएगा। हम 1 छोटी चम्मच देगी लाल मिर्च भी डाल देंगे, कलर के लिए डाल रहे हैं। ये देखिए मैंने डाल दी है। अब देखिए तेल ऊपर आ गया है, इसका मतलब है हमारा मसाला भुन के तैयार है। और mutton तो हमारा पहले ही गल चुका था। और बस हमारा mutton stew तैयार हो चुका है। इसको 2 मिनट ऐसे ही पकाएंगे, फिर हम इसको सर्व कर लेंगे। ये देखिए हम इसमें हरी धनिया डाल देंगे और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा मसाला हमारा भुना था। थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम थोड़ा ग्रेवी को पतला करेंगे। अभी बहुत गाढ़ी है, अभी थोड़ा सा पतला करेंगे। ये बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है, कोई मेहनत ज़्यादा नहीं लगती इसमें बनाने में, और ना ही इसमें बहुत ज़्यादा मसाले कुछ जाते हैं। बहुत ही बेसिक मसालों से ये बहुत ही अच्छा हमारा सालन बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए कितना अच्छा भुन गया। अब मैं इसको थोड़ा सा इसकी लिक्विड ही करूँगी ग्रेवी को। ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, आप जितना खाना पसंद करते हैं उतना पानी डाल सकते हैं। ये देखिए आप भी अपनी रेसिपी मेरे साथ शेयर कीजिएगा कि आप कैसे बनाते हैं mutton stew. ये देखिए अब मैं थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ, 1/4 डाला मैंने, हाँ। अब हरा धनिया डाल देंगे और बस इसको सर्व कर लेंगे। देखिए मैंने हरा धनिया डाल दिया है क्योंकि, और हरी मिर्चें भी डाली थी, मोटी वाली मिर्चें डाली मैंने, जिसमें तीखापन कम होता है। अब इसको प्लेट में हम निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा, बहुत ही खूबसूरत सा हमारा mutton stew बनके तैयार है। कलर बहुत ही अच्छा आया था। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको पसंद आएगी मेरी रेसिपी कि मैं जैसे बनाती हूँ, आप भी बना के देखिएगा। थोड़ा सा ऊपर से धनिया से गार्निश कर लेंगे। और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। और जो भी पहली बार आए मेरे चैनल पे वो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाएं। Thank you.